तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे बिहार बोर्ड के जो स्टूडेंट हैं, जो अर्धवार्षिक परीक्षा अभी नहीं दिए थे, उसका नाम कटने का यहाँ पे निर्देश आ, आ चुका है, जो कि यहाँ पे सम्मिलित नहीं हुए हैं अर्धवार्षिक परीक्षा में। उनका नाम काटने के लिए यहाँ से ऑर्डर आ चुका है डीएम के द्वारा, शिक्षा पदाधिकारी के द्वारा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, अर्धवार्षिक परीक्षा में सम्मिलित नहीं होने वाले छात्रों का नामांकन रद्द करने के संबंध में महाशय उपर्युक्त विषयक अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग बिहार पटना के द्वारा दिनांक छः दस दो हज़ार तेईस को संध्याकालीन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में निर्देश दिया गया कि कक्षा ग्यारहवीं के वैसे नामांकित छात्र छात्र जो माह सितंबर 2023 में आयोजित अर्धवार्षिक परीक्षा में सम्मिलित नहीं हुए हैं उन नहीं हुए हैं उनका यहाँ पे उनका नामांकन रद्द करते हुए प्रतिवेदित किया जाए। यहाँ पे देख लीजिए, जो सितंबर महीना में परीक्षा हुई थी तो उनका भी सिर्फ अलेवेंथ वाले के लिए ये नोटिस है और आगे सभी क्लास का आ जाएगा। और ये अभी किस जिला का, यहाँ पे देख लीजिए खगड़िया जिला का ये नोटिस है। इसमें देख लीजिए सभी जिला में हो सकती है ऐसी नोटिस आ सकते हैं। तो अभी यहाँ पे देख लीजिए, निर्देशालय से प्राप्त प्रतिवेदन के आधार पर खगड़िया जिले में कक्षा ग्यारहवीं में कुल सत्रह हज़ार दो सौ इक्यानवे नामांकित छात्र हैं। ग्यारहवीं में देख लीजिए सत्रह हज़ार दो सौ इक्यानवे छात्र हैं, जबकि इसमें से जो परीक्षा में सम्मिलित हुए थे सितंबर माह के परीक्षा में दस हज़ार नौ सौ बहत्तर ही सम्मिलित हुए थे, शेष छः हज़ार तीन सौ उन्नीस छात्र परीक्षा में सम्मिलित नहीं हुए थे। ये जो है प्रति आवेदन यानी कि उनका अटेंडेंस सीट के आधार पर ये जारी किया गया। इतना स्टूडेंट हुआ था और इतना स्टूडेंट नहीं आए थे। अतः उपरोक्त वर्णित परिप्रेक्ष्य में निर्देशित किया जाता है कि माह सितंबर 2023 में कक्षा ग्यारहवीं के लिए आयोजित आयोजित अर्धवार्षिक परीक्षा में सम्मिलित नहीं होने वाले छात्र छात्राओं को चिन्हित कर उनका नामांकन रद्द करते हुए तीन दिनों के अंदर अधोहस्ताक्षरित कार्यालय में प्रतिवेदन उपलब्ध कराना सुनिश्चित करेंगे। उक्त आदेश का अनुपालन नहीं करने वाले विद्यालय प्रधान के विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी। अगर देख लीजिए यहाँ पे लास्ट में दे भी दिया गया है यहाँ पे हार्ड निर्देश यहाँ पे कि अगर आप इस तरह का कार्रवाई आप पे अनुपालन पालन नहीं करते हैं निर्देश का, तो आप पे भी कार्रवाई यानी कि प्रिंसिपल पे कार्रवाई हो सकती है। यहाँ पे देख लीजिए, तो सात दस दो हज़ार तेईस सेवन एक्स ट्वेंटी थ्री यहाँ पे डेट देख सकते हैं। यहाँ पे छः तारीख को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हुआ था और सात तारीख का ये नोटिस है। तो यहाँ पे आप देख लीजिए, कृष्ण मोहन ठाकुर जिला शिक्षा पदाधिकारी खगड़िया सेवा में प्रधानाध्यापक प्रभारी प्रधानाध्यापक सभी सरकारी एवं सरकारी सहायक प्राप्त माध्यमिक उच्च माध्यमिक विद्यालय जिला खगड़िया। तो ये अभी खगड़िया का है, आप लोग के सभी डिस्ट्रिक्ट में भी नोटिस आया होगा या फिर आ सकता है आगे, नहीं तो नहीं आया होगा तो आगे आ जाएगी अगर, क्योंकि एक निर्देश जारी होता है तो। और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पर मुख्य सचिव यहाँ पे के के पाठक जी का आदेश है। यहाँ पे इस तरह से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में बताया गया था। और जो जो आगे जितने भी हो गए आप लोग की परीक्षा उसमें सम्मिलित हो और डेली क्लास अटेंड करें, क्योंकि पचहत्तर परसेंट भी अनिवार्य कर दिया गया, वो भी हम आपको बता दे रहे हैं। तो देखिए ऐसा वाला पेपर कटिंग वायरल हो रहा है, ये जो है बिल्कुल फेक है। पचहत्तर परसेंट उपस्थिति का अनिवार्यता खत्म होने से छात्र छात्राएं अभिभावकों में खुशी, ये बिल्कुल गलत है, असत्य है, ये बिल्कुल गलत है। यहाँ पे इसका देखिए सही हम आपको नोटिस दिखा देते हैं आपको। देखिए सही नोटिस ये है कि पचहत्तर परसेंट उपस्थित वाले ही इंटरमेट्रिक सेंटर परीक्षा में होंगे शामिल। यहाँ पे सेंटर परीक्षा जो होगा, जो पचहत्तर परसेंट उपस्थिति जिनका रहेगा वही इसमें शामिल होंगे। और जो जो इसमें शामिल नहीं, अगर सोच रहे हैं कि इसमें नहीं होंगे शामिल तो मेन एग्जाम में हो जाएंगे। अगर जो इसमें शामिल नहीं होंगे तो उनका मेन एग्जाम का एडमिट कार्ड जारी नहीं होगा। तो आप लोग का पचहत्तर परसेंट पुराना बहुत ज़रूरी है। तो आप लोग डेली क्लास अटेंड करें, जो पहले नहीं जा रहे थे तो इस बीच डेली जाएँ, एक दिन भी गैप ना करें, तो जिससे आपका पचहत्तर परसेंट पुर जाए या उसके आसपास हो जाए, जिससे कि आपका सेंटर परीक्षा में आपको बैठने के लिए दे दिया जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद। आप बाएँ से बचें, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और दोस्तों में ये वीडियो शेयर कर दें जिससे वो भी जान सकें।